Good morning to all of you. आज की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। आज हम हमारे अध्याय को आगे बढ़ा रहे हैं, केंद्र और राज्य संबंध। अब तक हमने संघवाद की विशेषताएं, इसके अलावा भारत के अंदर संघवाद को कैसे प्रचारित किया गया, किस प्रकार भाषा के आधार पर राज्यों का गठन किया गया, किस प्रकार भारत के अंदर कामकाज की भाषा को हिंदी के साथ साथ अंग्रेजी को भी बनाया गया और अन्य क्षेत्रीय भाषाओं में भी राज्यों को जो है राजकीय काम कर, काज करने की छूट दी गई। अब हमारे पास प्रश्न यहाँ पर नया उठता है कि भारत के अंदर जो केंद्र और राज्य सरकार है उसके संबंध कैसे हैं। इन संबंधों को अगर हम 1990 तक देखें, यानी कि उन्नीस सौ बावन के पहले चुनाव से लेकर के उन्नीस सौ पिचानवे तक के अगर चुनाव तक अगर हम देखें और उसके बाद में उन्नीस सौ छियानवे से लेकर के और आज तक देखें, दो भागों के अंतर्गत हम केंद्र और राज्य के संबंध का यहाँ पर आंकलन कर सकते हैं कि उन्नीस सौ बावन के अंदर पहला जो आम चुनाव हुआ उसके बाद से लेकर उन्नीस सौ पचानवे तक भारत के अंदर जो है केंद्र सरकार के रूप में कांग्रेस पार्टी का एक वर्चस्व रहा था और दूसरे जो स्टेट्स होते थे वहां भी केंद्र सर, राज्य सरकारों के अंदर कांग्रेस पार्टी ही ज़्यादा जो अस्तित्व में रहती थी। साठ फीसदी से ज़्यादा जो है सरकारें जो है राज्यों के अंदर भी किसकी बनती थी, केंद्र की बनती थी। तो ऊपर भी जो है एक ही सरकार जो बनती थी, एक ही दल की प्रधानता वहां पर होती थी और केंद्र सरकार को किसी दूसरी क्षेत्रीय पार्टी का सहारा लेने की जरूरत नहीं होती थी। उसका एक प्रकार का वर्चस्व था। संघ सरकार के अंदर जो है बहुमत की सरकारें बनती थी, या हम ये कह सकते हैं उन्नीस सौ बावन से लेकर के उन्नीस सौ पचानवे तक एक ही दल के बहुमत की क्या बनती थी, सरकारें बनती थी। इसलिए क्या होता था, राज्य सरकारों को जो है जब भी मर्जी आता था सरकार केंद्र की अपने स्वार्थ के लिए क्या कर सकती थी, भंग कर सकती थी। राष्ट्रपति का क्या लगा सकती थी, राज्यों के अंदर शासन लगा सकती थी। आपने देखा भी होगा कि किस प्रकार जो है उन्नीस सौ पचहत्तर के अंदर आपातकाल की स्थिति थोप करके नौ से अधिक राज्यों के अंदर जो है वहां की गैर कांग्रेसी सरकारों को इंदिरा गांधी ने भंग कर दिया था, वहां जबरदस्ती राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया गया था। तो इससे हमें यह पता लगता है कि काफी समय तक हमारे यहाँ पर एक ही पार्टी का केंद्र और अधिकांश राज्यों में शासन होता था। तो इसका व्यवहारिक मतलब यह हो कि राज्य सरकारों ने स्वायत्त जो इकाई थी संघ की, उसके अंदर अपने अधिकारों का ज्यादा प्रयोग किया नहीं और केंद्र सरकार ने भी राज्य के अधिकारों की जो अनदेखी की है, तो वो स्तर हमारा कब तक रहता है, उन्नीस सौ बावन से रहकर के उन्नीस सौ पचानवे तक। उसके बाद में एक नया स्वरूप आया भारतीय राजनीति में उन्नीस सौ छियानवे से लेकर के आज तक, जिसको क्या बोला जाता है, गठबंधन। क्या बोला जाता है, गठबंधन सरकार। यानी कि जब किसी भी सरकार को केंद्र के अंदर या राज्य सरकार के अंदर स्पष्ट बहुमत नहीं मिलता है तो उसे दूसरी पार्टी का समर्थन लेना पड़ता है और इस प्रकार दो या दो से अधिक पार्टियां जब मिलकर के किसी भी सरकार का गठन करती है तो उसे क्या बोला जाता है, गठबंधन सरकार। एक नया शब्द अस्तित्व में आ गया भारतीय राजनीति में, इस शब्द का नाम था गठबंधन सरकार। और भारत के अंदर दो ग्रुप बन गए गठबंधन सरकार के, एक तो एनडीए नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस और दूसरा क्या बना, यूपीए यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस। इसको तो क्या बोला गया, राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन, और इसको क्या बोला गया? संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन। और ये सरकारें अब तक, क्योंकि अब भारत के अंदर जो मोदी के नेतृत्व में सरकार बनी हुई है वो किसकी है? एनडीए गठबंधन की थी। और 10 साल तक लगातार मनमोहन के नेतृत्व में चली, वो कौन सी गठबंधन की थी? यूपीए की। तो केंद्र और राज्यों के जो संबंध है उसके अंदर बहुत ज्यादा बदलाव जो है आए हैं, और उसमें बदलाव आने की जो स्थिति थी वो उन्नीस सौ पचानवे के बाद से ज्यादा देखने को मिलती है। और इससे क्या हुआ, सत्ता के अंदर राज्यों की साझेदारी क्या हो गई, बढ़ गई। क्षेत्रीय दलों का केंद्रीय सरकार में हस्तक्षेप क्या हो गया, बढ़ गया। और इससे एक नई प्रवृत्ति जो है पनपी, और इस प्रवृत्ति को सुप्रीम कोर्ट ने एक बड़े फैसले से भी बल मिला। इस फैसले के कारण राज्य सरकार को मनमाने ढंग से भंग करना जो है केंद्र सरकार के लिए क्या हो गया, मुश्किल हो गया। दो चीजें होगी, तो गठबंधन की सरकार के साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ने भी जो है राज्यों को मनमाने तरीके से जो सरकारें भंग की जाती थी उसके ऊपर भी क्या कर दिया गया, रोक लगा दी गई। तो इस प्रकार जो केंद्र और राज्यों के संबंध है उसके अंदर क्या आता चला गया, बदलाव आता चला गया। ये आप यहाँ देख सकते हैं, मैंने आपको बताया भी था, जो भारतीय जो जनगणना थी उसमें भारत में 121 भाषाएं हैं, उनमें से 22 को हमने जो है महत्वपूर्ण सूची के अंतर्गत रखा है और ये भाषाएं वो आपको यहाँ पर दी गई है। जिन भाषाओं को जो है महत्वपूर्ण जो है स्थान दिया गया है, तो 2021 जनगणना के अंदर 50% से भी कम है और चालीस, चवालीस फीसदी लोग जो है हिंदी मातृभाषा का क्या करते हैं, इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद में मैंने आपको भाषा पुनर्गठन का आधार भी यहाँ पर बताया था। अब बात आ जाती है हमारे पास नेक्स्ट जो पॉइंट है बड़ा इंपॉर्टेंट है, भारत में विकेंद्रीकरण। विकेंद्रीकरण दो प्रकार के स्तर होते हैं, एक तो होता है केंद्रीयकरण, एक तो क्या होता है केंद्रीयकरण, और दूसरा क्या होता है विकेंद्रीयकरण। विकेंद्रीयकरण यहां पर तो जो सत्ता होती है उसका एक ही स्तर होता है, एक केंद्र हो, सत्ता का क्या हो, केंद्र एक हो, सत्ता का एक केंद्र हो, और यहां पर सत्ता जो है विभिन्न स्तरों पर बटी हो। किस पर बटी हो? विभिन्न स्तरों पर, यानी कि जहां पर सत्ता का एक ही केंद्र हो उसे तो क्या बोला जाता है, केंद्रीयकरण व्यवस्था। जहां पर शक्तियां जो है विभिन्न स्तरों में बटी हुई ना हो। विकेंद्रीकरण किसको कहा जाता है? जहां पर सत्ता का एक से अधिक केंद्रों में क्या हो, बदल, बटा, बटाव हो, बंटवारा किया गया हो। तो अगर हम भारत के अंदर इस व्यवस्था को देखें तो भारत में केंद्रीयकरण नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि भारत में विकेंद्रीयकरण है, क्योंकि हमने सत्ता को तीन स्तर पर विभाजित किया है, केंद्र स्तर, राज्य स्तर और स्थानीय स्तर। तो भारत के अंदर अगर आप देखोगे तो भारत एक बहुत विशाल देश है और भारत के कुछ राज्य तो ऐसे हैं जो यूरोप के देशों से बड़े हैं, जैसे कि उत्तर प्रदेश है। अगर जनसंख्या की दृष्टि से देखा जाए तो उत्तर प्रदेश रूस से बड़ा है। किससे बड़ा है? रूस से बड़ा है। और अगर महाराष्ट्र की हम बात करें किसकी बात करें? महाराष्ट्र की अगर हम बात करते हैं तो महाराष्ट्र जो है वो किसके बराबर है? जर्मनी के बराबर है। अगर भारत की जो जनसंख्या है विश्व में दूसरे नंबर पे आती है चाइना के बाद, तो अब सबसे बड़ी जो समस्या ये हुई भारत के अंदर कि भारत जो है राज्यों के अंदर भी जो है सत्ता को क्या किया जाए, अब बांटा जाए। जैसे कि हमने देश के अंदर सत्ता को बांट दिया केंद्र और राज्य सरकार में। अब बात ये आ जाती है कि भारत के राज्य भी बहुत बड़े, मैंने आपको बताया उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र है। ये अगर यूरोप के बहुत से देशों के बारे में देखेंगे तो जर्मनी जो है उससे और जो है रूस से बड़े हैं। तो फिर हमारे लिए भारत के अंदर संघीय जो सत्ता है उसकी साझेदारी का एक और स्तर बढ़ाने की जरूरत हुई, जिसके अंदर तीसरा स्तर आ गया और वो स्तर क्या था? स्थानीय स्तर। कौन सा स्तर था? स्थानीय स्तर। और ये कहां पर आया? गांवों में और शहरों में। शहरों में तो इसके दो रूप है, नगर निगम और नगर पालिका। क्या होती है? नगर पालिका। गांव के अंदर अगर हम इसकी बात करें, किसकी बात करें? गांव के अंदर, तो गांव में इसके तीन स्तर है, ग्राम स्तर, ब्लॉक स्तर और जिला स्तर। तो ग्राम स्तर पर जो बनती है उसको तो हम क्या बोलते हैं? ग्राम पंचायत। क्या बोलते हैं? ग्राम पंचायत। ब्लॉक स्तर पर जो बनती है उसको क्या बोला जाता है? ब्लॉक समिति। और जिला स्तर पर जो बनती है उसको क्या बोला जाता है? जिला परिषद बोला जाता है। यानी कि भारत के अंदर सत्ता के विकेंद्रीकरण के पीछे यह तर्क दिया गया था। क्या तर्क दिया गया था कि राज्य सरकारों के पास भी काम बहुत ज्यादा है, तो क्यों न बहुत जो छोटे छोटे जो क्षेत्र है, छोटे छोटे जो गांव और शहर जो जिले हैं उनका भी विकास किया जाए। तो क्यों न राज्य सरकार जो है कुछ अधिकार किसको दे दे, स्थानीय सरकार को भी दे दे, ताकि वो अपने अपने क्षेत्र का क्या कर सके, विकास कर, कर सके। तो भारत में सत्ता के विकेंद्रीकरण के पीछे यही तर्क दिया गया था। इसके फलस्वरूप तीन स्तरों की सरकारों का ढांचा भारत में सामने आया और इसमें जो तीसरा स्तर है उसको क्या बोला गया था? स्थानीय शासन बोला गया। तो विकेंद्रीकरण की जरूरत हमारे संविधान में भी फिर क्या कर ली गई, स्वीकार कर ली गई। और उसके लिए भारतीय संविधान के अंदर एक बहुत महत्वपूर्ण बदलाव किया गया उन्नीस सौ बानवे के अंदर, और एक नई सूची जो है डाली गई, जिसे हम कौन सी सूची बोले जाते हैं? नौवीं अनुसूची। कौन सी सूची बोला जाता है? नौवीं अनुसूची। इसके तहत जो है पंचायती संस्थाएं, पंचायती संस्थाएं और नगरपालिका, और नगरपालिका एक नया जो है अनुसूची डाल दी गई, जिसके तहत जो है स्थानीय जो सरकार है उसको क्या किया गया, मान्यता दी गई। ग्राम पंचायत और शहरों में नगर पालिकाओं की क्या की गई, स्थापना की गई, और इन्हें सीधे किसके नियंत्रण में रखा गया, राज्य के नियंत्रण में रखा गया। तो इन स्थानीय सरकारों के लिए नियमित ढंग से उस टाइम चुनाव नहीं करवाए जाते थे और ना इनके पास अपना कोई अधिकार था, ना संसाधन थे। इस प्रकार प्रभावी ढंग से सत्ता का विकेंद्रीकरण उस टाइम तक क्या रहा, उन्नीस सौ बानवे से पहले नाम मात्र का था। किसका रहा? नाम मात्र का था, क्योंकि जो निर्वाचन आयोग है वो समय पर चुनाव नहीं करवाता था।
तो इसको जो है संवैधानिक रूप दिया गया। इस नाम मात्र को वास्तविक रूप देने के लिए भारतीय संविधान के अंदर उन्नीस सौ बानवे में एक संवैधानिक संशोधन किया गया और लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था के तीसरे स्तर को क्या किया गया, ज्यादा शक्तिशाली और प्रभावी बनाया गया। और उसको प्रभावी बनाने के लिए भारतीय संविधान के अंदर महत्वपूर्ण बदलाव किए गए। पहला बदलाव, सबसे पहला बदलाव तो क्या था, नियमित चुनाव होंगे इनके, जो पहले नहीं होते थे। कई बार ये प्रश्न आ जाता है कि वो प्रावधान कौन से हैं जिनके तहत उन्नीस सौ बानवे के अंदर संवैधानिक जो संशोधन करके पंचायती संस्थाओं और नगर पालिकाओं को ज्यादा अधिकार दिए गए, उन्हें वास्तविक लोकतांत्रिक संस्थाएं बनाई गई। तो पहला तो क्या है, नियमित चुनाव, यानी कि जैसे लोकसभा और राज्यसभा के चुनाव होते हैं पांच साल में, उसी प्रकार पंचायती राज के भी क्या होंगे, चुनाव होंगे। दूसरा क्या हो गया, आरक्षण। पंचायती राज व्यवस्थाओं के अंदर अनुसूचित जाति और जनजाति के जो लोग हैं उनको क्या दिया जाएगा, आरक्षण दिया जाएगा, जैसे कि उन्हें लोकसभा और राज्यसभा के अंदर मिला हुआ है। तीसरा क्या होगा, एक बटा तीन जो है पद महिलाओं के लिए आरक्षित किए जाएंगे। किसके लिए आरक्षित की जाए, किए जाएंगे, महिलाओं के लिए आरक्षित। तीसरी जो महत्वपूर्ण जो थी महिलाओं के लिए एक तिहाई आरक्षण, और आज भी है महिलाओं के लिए पंचायती राज व्यवस्था में जो है एक तिहाई जो है स्थान आरक्षित है, जबकि लोकसभा, राज्यसभा और राज्य की विधानसभाओं के अंदर नहीं है। इसके अलावा नंबर जो चार जो महत्वपूर्ण पॉइंट है वो क्या है, राज्य चुनाव आयोग स्वतंत्र होगा। राज्य चुनाव आयोग का गठन, यानी कि राज्य स्तर पर एक राज्य चुनाव आयोग का क्या किया जाएगा, गठन किया जाएगा, जो एक स्वतंत्र जो है संस्था होगी, जो स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव कराने के प्रति क्या होगी, बद्ध होगी, प्रतिबद्ध होगी। और नंबर पांच है, अब बात ये आ गई कि ये सारी चीजें कर दी गई और जब पैसा ही नहीं होगा इसके पास तो फिर ये काम कैसे करेगी। तो फिर क्या हो गया, राजस्व का अधिकार भी दिया गया। किसका अधिकार दिया गया, राजस्व का, यानी कि कुछ कर ऐसे थे जिसके, जिसको उगा करके जो स्थानीय जो सरकारें होती है वो अपना क्या कर सकती है, काम करवा सकती है। तो भारत के अंदर जो गांव के स्तर पर जो मौजूद जो स्थानीय प्रशासन है उसको क्या बोला जाता है, ग्राम पंचायत। ग्राम स्तर के ऊपर जो स्थानीय शासन है उसको क्या बोला जाता है, ग्राम पंचायत बोला जाता है। और ग्राम पंचायत का जो मुखिया होता है उसको क्या बोला जाता है, सरपंच बोला जाता है। और सरपंच के अधीन जो वार्डों के जो मुखिया आते हैं, वार्डों के मुखिया, वार्ड के मुखिया को क्या बोला जाता है, पंच बोला जाता है। यानी कि जो ग्राम पंचायत होती है वो एक परिषद की तरह होती है। इसमें क्या होता है, एक सदस्य होता है जो इसका अध्यक्ष होता है, उस अध्यक्ष का नाम तो क्या होता है, सरपंच होता है। उसके बाद में गांव को किसमें बांटा जाता है, वार्डों में बांटा जाता है, और प्रत्येक वार्ड से एक व्यक्ति को चुना जाता है, उसको क्या बोला जाता है, पंच बोला जाता है।
और उन सभी का जो पंच जो प्रधान होता है उसको क्या बोला जाता है? सरपंच बोला जाता है। और इस चुनाव के अंदर गाँव और वार्ड में रहने वाले जो वयस्क लोग हैं, अठारह वर्ष से ऊपर जिसकी उम्र है, वयस्क मताधिकार के तहत मतदान करते हैं। और जो यहाँ पर जो गाँव स्तर के ऊपर जो फैसले लिए जाते हैं, वो कौन लेती है? पंचायत लेती है। पंचायतों का जो काम है वो क्या है? ग्राम सभा की रेख देख रेख में चलता है और ग्राम सभा के अंदर सभी मतदाता इसके सदस्य होते हैं। तो ग्राम पंचायत का बजट पास करने और उसके कामकाज की समीक्षा के लिए साल में कम से कम दो से तीन बार क्या बुलाई जाती है? बैठक बुलाई जाती है। उसके बाद स्थानीय शासन का ढांचा जो जिला स्तर तक है, तो कई ग्राम पंचायतों को मिला करके, ग्राम पंचायतें कई होती हैं, उनको मिला करके क्या बनाया जाता है? ब्लॉक बनाया जाता है। और उस ब्लॉक स्तर के ऊपर जो स्थिति होती है उसको क्या बोला जाता है? ब्लॉक समिति बोला जाता है। और ब्लॉक समिति के सदस्य होते हैं वो किससे चुने जाते हैं? वार्डों से चुने जाते हैं। और इन वार्डों की संख्या जो है ग्राम पंचायत के वार्डों से क्या होती है? कम होती है। और ये मंडल स्तर पर होती है, इसलिए इसे क्या बोला जाता है? ब्लॉक समिति या मंडल समिति भी बोला जाता है। और इसके सदस्यों का चुनाव भी मंडल स्तर पर किया जाता है। और किसी भी जिले, उसके बाद में जो जिसको हम पंचायत समिति भी बोलते हैं, और फिर किसी भी जिले की सभी जो पंचायत समितियां होती हैं उनको मिला करके जो तीसरा स्तर बनाया जाता है उसको क्या बोला जाता है? जिला परिषद बोला जाता है। इसके अंदर भी किसका गठन किया जाता है? वार्डों का। और ये वार्ड जो होते हैं वो जो ग्राम सभा के जो वार्ड होते हैं और पंचायत समिति के वार्ड जो होते हैं उनसे बड़े होते हैं। इनके वार्ड क्या होते हैं? बड़े होते हैं। तो जिला परिषद के अधिकांश सदस्यों का चुनाव किया जाता है और जिला परिषद के अंदर उस जिले से लोकसभा और विधानसभा के लिए चुने गए सांसद, विधायक और जिला स्तर की संस्थाओं के कुछ अधिकारी भी शामिल होते हैं। जिला परिषद का जो प्रमुख होता है उसको जिला परिषद बोला जाता है। उसको क्या बोला जाता है? जिला पार्षद बोला जाता है। जिला प्रमुख को क्या बोला जाता है? जिला पार्षद बोला जाता है। तो इस प्रकार जो स्थानीय शासन वाली जो संस्थाएँ हैं वो शहरों में काम करती है। ये तो हमने ग्रामीण स्तर की। अब शहरों के अंदर कौन सी होती है? दो होती है। शहरों की जो पंचायती होती है वो दो प्रकार की होती है। एक तो होती है नगर निगम और दूसरी होती है नगर पालिका। तो नगर निगम जो होता है उसका मुखिया तो कहलाता है मेयर। नगर निगम का जो संवैधानिक जो मुखिया होता है, जो लोगों के द्वारा चुना जाता है, उसको तो क्या कहा जाता है? मेयर कहा जाता है। और नगर पालिका के जो सदस्य होते हैं उसे क्या बोला जाता है? नगर पार्षद। उसको क्या बोला जाता है? नगर पार्षद बोला जाता है। नगर पालिका का जो प्रमुख होता है वो राजनीतिक प्रधान होते हैं। नगर निगम में ऐसे पदाधिकारियों को मैंने आपको पहले ही बता दिया, उसको क्या बोला जाता है? मेयर। तो जो स्थानीय सरकारों की जो ये नई व्यवस्था थी, दुनिया के लोकतंत्र में अब तक का सबसे अनूठा एग्जाम्पल है। अब तक का दुनिया का क्या है? सबसे अनूठा प्रयोग है। और नगरपालिका और ग्राम पंचायतों के करीब जो है 36 लाख लोगों का भारत के अंदर चुनाव किया जाता है स्थानीय स्तर पर, जो सबसे बड़ा होता है। यह संख्या अपने आप में ही दुनिया के कई देशों की कुल आबादी से भी ज्यादा है।
तो स्थानीय सरकारों को संवैधानिक दर्जा दिए जाने से हमारे यहाँ लोकतंत्र की जड़ें और भी मजबूत हो गई है और महिलाओं का प्रतिनिधित्व बढ़ाने के लिए हमारे लोकतंत्र में उनकी आवाज को मजबूत किया। बहरहाल इन सब के बावजूद अभी भी अनेक परेशानियां कायम हैं। अनेक परेशानियां क्या कायम है कि पंचायत के चुनाव तो नियमित रूप से होते हैं और लोग बड़े उत्साह से इनमें हिस्सा भी लेते हैं, लेकिन ग्राम सभाओं की बैठक नियमित रूप से नहीं होती है। अधिकांश राज्य सरकारों ने स्थानीय सरकारों को पर्याप्त अधिकार भी नहीं दिए। तो इस प्रकार स्वशासन की आदर्श स्थिति से अब भी हम क्या है, काफी दूर हैं। और इसी के साथ जो हमारे इस पाठ का क्या हो जाता है, समापन हो जाता है। आइए अब हम अभ्यास के इसके प्रश्नों के ऊपर क्या डालते हैं, कुछ नजर डालते हैं। तो सबसे पहला जो हमारा अभ्यास का जो प्रश्न आता है यहाँ पर, भारत के खाली राजनीतिक नक्शे के ऊपर, भारत का जो हमारा खाली जो राजनीतिक जो नक्शा होता है उसके ऊपर जो है मणिपुर, सिक्किम और किसको दर्शाना है, छत्तीसगढ़ और गोवा को। तो आप भारत का मैप लेंगे और उसके अंदर आप बता देंगे कि कहां पर छत्तीसगढ़ है, कहां पर मणिपुर है, कहां पर सिक्किम है। इसके अलावा दूसरा एक खाली मैप आपको किसका लेना है, विश्व का मैप लेना है। उसके मानचित्र के ऊपर भी हम बताएंगे कि भारत के अलावा संघीय शासन वाले तीन देश कौन से हैं, उसके ऊपर हमें रंग भरना है। जैसे कि मैंने आपको बताया था ना, संयुक्त राज्य अमेरिका है। इसके अलावा हमने आपको और भी कुछ देश बताए थे जहां पर ऐसी व्यवस्था थी, स्विट्जरलैंड है, ऑस्ट्रेलिया है, बेल्जियम है। उसके बाद है भारतीय संघीय व्यवस्था में बेल्जियम से मिलती जुलती एक विशेषता बताइए। एक विशेषता क्या है, दोनों ही देशों की सरकारों के बीच जो है केंद्र और राज्य के बीच क्या है, शक्तियों का बंटवारा है। और भिन्न क्या है, बेल्जियम की सरकार के अंदर राज्य सरकारों को समान अधिकार प्राप्त है केंद्र के, किसी भी राज्य के पास कोई विशेषाधिकार नहीं है, लेकिन भारत के अंदर कुछ ऐसे राज्य हैं जिनको विशेषाधिकार है, ये भिन्नता है। उसके बाद नंबर चार है, भारत का जो शासन है वो संघीय और एकात्मक रूपों के अंदर मुख्य अंतर कीजिए। तो संघात्मक शासन व्यवस्था में दो या तीन स्तर की सरकार होती है, तो भारत में कौन सी है, केंद्र सरकार है, राज्य सरकार और स्थानीय सरकार है, ग्राम पंचायत है, पंचायत समिति, जिला परिषद, नगर पालिका और नगर निगम है। जबकि एकात्मक शासन व्यवस्था के अंदर क्या होता है, पूरे देश के अंदर एक ही सरकार होती है और शासन का केवल एक ही स्तर होता है। उदाहरण अगर आप भारत से देंगे तो भारत एक संघीय शासन वाला देश है और इसके अंदर अट्ठाईस से ज्यादा राज्य सरकार और स्थानीय स्तर पर पंचायती और राज संस्थाएं काम कर रही है। उसके बाद है उन्नीस सौ बानवे के संविधान संशोधन के पहले और बाद के स्थानीय शासन की महत्वपूर्ण। अगर उन्नीस सौ बावन से पहले देखें तो दो स्तर की सरकार थी भारत में, केंद्र और राज्य स्तर, लेकिन उन्नीस सौ बानवे के अंदर तीन स्तर की सरकारें आ गई। कौन सी आ गई, केंद्र, राज्य और स्थानीय सरकार। उसके अलावा उन्नीस सौ बानवे से पहले स्थानीय संशासन के जो चुनाव वो समय पे नहीं होते थे, बानवे के बाद ये क्या होने लगे, समय पे होने लगे। उसके बाद नंबर छह रिक्त स्थान को भरना है। अमेरिका, चूंकि अमेरिका खालिस्तान तरह का संघ है तो कौन से तरह का संघ है, संघात्मक, इसलिए वहां सभी इकाइयों का समान अधिकार है। संघीय सरकार के मुकाबले प्रांत क्या है, शक्तिशाली है, लेकिन भारत की संघीय प्रणाली जो है वो क्या है, एकतंत्रीय है। यहाँ कुछ राज्यों को औरों से ज्यादा क्या है, सुविधाएं प्राप्त हैं। उसके बाद है नेक्स्ट हमारे पास जो आता है वो सातवां नंबर प्रश्न आता है। इसमें क्या है, भारत की भाषा नीति के नीचे तीन प्रतिक्रियाएं दी गई, इनमें से आप किसे ठीक समझते हैं। संगीता कहती है प्रमुख भाषाओं को समाहित करने से जो नीति से ने जो राष्ट्रीय एकता को मजबूत किया है।
दूसरी क्या होती है, अरमान कहता है कि भाषा के आधार पर समाहित करने से हमने राज्यों को जो है बांट दिया, इस कारण हम अपनी भाषा के प्रति सचेत हुए। तीसरा क्या कहते हैं, इस नीति ने अन्य भाषाओं के ऊपर अंग्रेजी के प्रभुत्व को मजबूत करने भर का काम किया है। तो अगर हम तीनों को अगर देखेंगे तो तीनों प्रतियोगिताओं में मैं संगीता की प्रतियोगिता जो प्रतिक्रिया है उससे ज़्यादा सहमत हूँ, क्योंकि विभिन्न भाषाओं को समाहित करने से देश की राष्ट्रीय एकता मजबूत हुई है। हमने हिंदी के साथ साथ इक्कीस अन्य भाषाओं को भी क्या दी है, मान्यता दी है और संविधान की आठवीं अनुसूची में उसको डाला गया है। उसके बाद है संघीय सरकार की एक विशेषता बतानी है, तो कौन सी विशेषता है? तो हम बार बार कह रहे हैं कि सरकार की शक्ति विभिन्न सत्रों में बट जाती है। ये देखिए, ये आ जाएगा लास्ट वाला। अब उसके बाद में प्रश्न नंबर नौ आता है हमारे पास। इसमें हमें क्या देखना है कि भारतीय संविधान की सूची के अंदर कुछ विभिन्न सूचियां दर्ज की गई हैं। इन्हें नीचे दी गई तालिका में संघीय सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची वाले विषय। तो संघीय सूची में कौन सा आता है मैं बता देता हूं आपको, रक्षा आता है, अभी हमने देखा। इसके अलावा क्या आ जाता है, संचार आ जाता है और बैंकिंग आ जाती है। ये चार तो किस, तीन तो किसमें है, संघीय में है। किसमें है, संघीय सूची के अंदर, रक्षा, बैंकिंग और संचार। उसके बाद में दूसरे पे आते हैं। दूसरा हमारे पास कौन सा आता है, राज्य सूची। राज्य सूची में हमने किसको डाला था, पुलिस को डाला था और कृषि को डाला था। किसको डाला था, पुलिस को डाला था और कृषि को डाला था। इसके साथ में व्यापार को डाला गया था। उसके बाद में अब आ जाइए आप तीसरी के ऊपर, समवर्ती के ऊपर। समवर्ती में हमारे पास कौन सा आ गया था, एक तो शिक्षा आ गया था, विवाह आ गया था हमारे पास, शिक्षा और क्या आ गया था, विवाह आ गया था और वन। इसी के साथ हमारे इस पाठ का समापन होता है। इस पाठ के अंदर आए हुए समझाए गए सभी प्रश्नों को आप कॉपी में लिखेंगे और उन्हें याद करेंगे। Thank you. Good morning to all of you. आज की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। आज हम हमारे पाठ को आगे बढ़ा रहे हैं, क्या दबाव समूह और आंदोलन के प्रभाव सकारात्मक होते हैं। तो अगर इस चर्चा को हम आगे बढ़ाते हैं तो शुरुआती दौर पे जब हम देखते हैं तो हमें यूं लगता है कि जो दबाव समूह होते हैं वो लोकतंत्र के अंदर केवल एक ही तबके की क्या करते हैं, नुमाइंदगी करते हैं। नुमाइंदगी का नुमाइंदगी का मतलब होता है उनका प्रतिनिधित्व करना। जैसे कि शिक्षक उन्होंने अपना अलग बना लिया, व्यापारी उन्होंने अपना अलग बनाया, वकीलों ने अपना अलग बनाया, डॉक्टरों ने अपना अलग बनाया, मजदूरों ने अपना अलग बनाया, किसानों ने अपना अलग बनाया। तो उससे हमें ये लगता है कि ये लोग जो है सरकार के ऊपर जो दबाव डालते हैं वो अपने विकास के लिए डालते हैं, अपने हितों के लिए डालते हैं। दूसरी बात क्या होती है, हमें यह भी लगता है कि एक किसी वर्ग के हितों की रक्षा की बजाय हमें जो है सभी के हितों की रक्षा के लिए प्रयास करना चाहिए। दूसरा जो महत्वपूर्ण पॉइंट है जो इनके खिलाफ जाता है वो हम क्या देखते हैं कि ये जिम्मेदारी से बचना चाहते हैं। किससे बचना चाहते हैं? जिम्मेदारी से। आपने देखा होगा कि जो राजनीतिक दल जो है चुनाव लड़ते हैं और सरकार बनाते हैं तो वो जनता के प्रति क्या होते हैं, उत्तरदायी होते हैं। अगर वो अपनी जिम्मेदारियों का वहन नहीं करेंगे तो उन्हें पद से क्या कर दिया जाएगा, हटा दिया जाएगा। लेकिन जो दबाव समूह होते हैं, हित समूह होते हैं, उनको इस प्रकार की किसी भी समस्या का समाधान नहीं करना पड़ता।
तीसरी जो महत्वपूर्ण बात है वो धन की आती है। जो हित समूह होते हैं उन्हें इतने ज़्यादा धन की जरूरत नहीं पड़ती है अपने हितों की रक्षा के लिए, जबकि चुनाव लड़ने के लिए जो है लाखों और करोड़ों रुपए की क्या पड़ती है, जरूरत पड़ती है, तब जाकर के किसी राजनीतिक पार्टी का क्या होता है, गठन होता है। और जो जनता के अंदर जो राजनीतिक सत्ता प्राप्ति की जाती है उसके लिए जो धन खर्च किया जाता है, इसके अलावा जो है जनता के बहुत से ऐसे मुद्दे होते हैं जिनके ऊपर राजनीतिक दल क्या करते हैं, चुनाव लड़ते हैं। जैसे कि बीजेपी ने धारा 370 के अनुच्छेद के लिए लड़ाई लड़ी है, इसके अलावा जो है अयोध्या के अंदर राम मंदिर की लड़ाई लड़ी है, वो सामान्य जन सामान्य के मुद्दे थे, उनका अपना कोई भी निजी वहां पर महत्व नहीं था। लेकिन जो हित समूह और दबाव समूह जो राजनीति करते हैं वो हमेशा किससे प्रभावित होती है, अपने हितों से प्रभावित होती है। लेकिन इन तीन कारणों के बाद भी हम ये नहीं कह सकते कि अगर हम थोड़ा सा सकारात्मक होकर के सोचें तो दबाव समूह और आंदोलन के कारण लोकतंत्र की जड़ें क्या होती है, मजबूत होती है। वो मजबूत कैसे होती है? पहली जो बात है शासन पर नियंत्रण, शासक पर क्या होता है, नियंत्रण करते हैं। अगर ये दबाव समूह नहीं होंगे, चाहे वो हित समूह हो, अगर वो नहीं होंगे तो शासक क्या होगा, अपनी मनमानी करनी शुरू कर देगा। जैसे कि आपने बोलिविया में देखा कि जल की आपूर्ति किसी निजी कंपनी को क्या कर दी गई, दे दी गई, और इसका हर्जाना किसको भुगतना पड़ा, वहां की जनता को। तो लोकतंत्र के अंदर कोई भी अहितकर गतिविधि अगर होती है तो उसका जो अवसर होता है उसके लिए सरकार अक्सर धनी और ताकतवर लोगों को ही क्या देगी। दूसरा हम क्या करेंगे, धनी लोगों की रक्षा। अगर इस तरीके के हित समूह अगर हम नहीं बनाएंगे तो सरकार के ऊपर केवल जो धनी लोग हैं, विशेष वर्ग के जो लोग आते हैं जिनके पास पैसे की कोई कमी नहीं होती, वही केवल सरकार पर दबाव डालेंगे और अपने अनुसार नीतियां क्या कर लेंगे, बनवा लेंगे। और दूसरी जो जनता होती है वो देखता रह जाएगी। तो उस जनता के हितों की रक्षा कब की जाएगी, जब हम जनसाधारण के, जन सामान्य के क्या बनाएंगे, हित समूह बनाएंगे और आंदोलन खड़े करेंगे और सरकार के ऊपर क्या डालेंगे, दबाव डालेंगे। तो तभी हम आम नागरिक की जो जरूरत है उसकी सरकारों से जो है सरकार को क्या करवा सकते हैं, अवगत करवा सकते हैं। तीसरा होता है सामाजिक न्याय की प्राप्ति या सामाजिक समूहों को फायदा। अब सामाजिक समूहों को क्या फायदा होता है, अगर एक समूह ने अपना हित समूह बना करके अपनी अगर मांगे मनवा ली तो दूसरा जो हित समूह है वो उसका प्रतिकार करेगा कि आप लोग गलत कर रहे हो। जैसे कि अभी आपने देखा होगा नौकरियों के अंदर आरक्षण को समाप्त किया जा रहा है, पिछड़ा वर्ग का जो आरक्षण है उसको, तो अब क्या होगा, पिछड़ा वर्ग के जो लोग हैं वो भी क्या होंगे, सरकार के खिलाफ लामबंद होंगे। तो ये सारी की जो सारी चीजें हो रही है किसकी वजह से हो रही है, आंदोलन की वजह से। तो जो जनसंघर्ष के जो आंदोलन होते हैं या फिर जो दबाव समूह की जो राजनीति की जाती है या हित समूह की जो राजनीति की जाती है या अन्य जो जन सामान्य के जो आंदोलन खड़े किए जाते हैं, वो कहीं ना कहीं लोकतंत्र के अंदर किसी न किसी रूप में समाज के अंदर जो है सामंजस्य को बिठाते हैं और शक्ति संतुलन को क्या करते हैं, बनाए रखते हैं। यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न आया था, ये बहुत बार पूछा जाता है कि ग्रीन पट्टी मूवमेंट क्या था। तो केनिया के अंदर एक व्यक्ति था वांगरी जॉन मथाई, कई बार आ जाता है ये पर्सन, वांगरी जॉन कौन था? वांगरी मथाई। उसने एक आंदोलन चलाया था कि केनिया के अंदर कितने करोड़ वृक्ष लगाए जाएंगे, तीन करोड़ वृक्ष लगाए जाएंगे। और उसके लिए उन लोगों ने प्रयास किया गया था और उनका कहना था कि 1970 से लेकर के 1980 के दशक में किसानों को वृक्षारोपण के लिए क्या कर रही हूं मैं, प्रोत्साहित कर रही हूं, उत्साहित कर रही हूं। और मुझे पता चला कि सरकार के भ्रष्ट कर्मचारी वनों के विनाश के लिए जिम्मेदार है। तो 1990 के दशक में राष्ट्रपति डैनियल मोई की सरकार ने कुछ तत्वों ने जातीय समुदायों को जो है जमीन के सवाल पर आपस में लड़वा दिया और इसे रिफ्ट वैली के अन्य केनियावासियों की आजीविका और उसके अधिकार क्या हो गए थे, जाते रहे थे। इसलिए यहाँ पर एक सामाजिक आंदोलन क्या किया गया था, चलाया गया था। उसके अलावा एक और महत्वपूर्ण आंदोलन यहाँ पर आता है, कितको और हिकिचको। ये आंदोलन कहाँ चला था? कर्नाटक में चला था। कब? उन्नीस सौ चौरासी में। बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन है। कर्नाटक की सरकार ने क्या किया था, कर्नाटक जो है पल्प वुड लिमिटेड नाम से एक कंपनी बनाई थी और इस कंपनी को लगभग तीस हजार हेक्टेयर भूमि चालीस साल के लिए क्या कर दी गई थी, मुफ्त दे दी गई थी। और इसमें से अधिकांश भूमि का प्रयोग किसान क्या करते थे, अपनी पशुओं को चारागाह के लिए उपयोग करते थे। तो कंपनी ने क्या किया, इस जमीन के ऊपर जो है उन्नीस सौ सतासी में कितको हिचको का अर्थ होता है तोड़ो और रोपो। क्या होता है? तोड़ो और रोपो। और इसके तहत क्या किया गया था, एक आंदोलन शुरू किया। इसमें अहिंसक प्रतिरोध का रास्ता अपनाया गया। लोगों ने यूकेलिप्टस के वृक्ष तोड़े और इनके स्थान पर वे वृक्ष लगाए जो जनता के लिए क्या होते थे, लाभदायक होते थे। तो इसलिए इस आंदोलन का नाम पड़ा था कितको और हिचको। और इसी के साथ जो हमारे इस पाठ का जो है समापन होता है। आइए अब हम अभ्यास के प्रश्नों के ऊपर नजर डालते हैं। फर्स्ट हमारा प्रश्न बड़ा आसान है, दबाव समूह जो होते हैं और आंदोलन जो होते हैं वो राजनीति को कैसे प्रभावित करते हैं। तो पहला तो क्या होता था, जनता का समर्थन हासिल करते हैं। पहले तो ये लोग क्या करते हैं, जनता का समर्थन हासिल करते हैं, क्या चला करके, किसी विशेष मुद्दे के ऊपर आंदोलन चला करके। इसके लिए वो संचार के जो माध्यम होते हैं उनका क्या करते हैं, इस्तेमाल करते हैं। दूसरा फिर ये, ये क्या करते हैं, हड़ताल करते हैं। हड़ताल करके क्या करते हैं, बहुत से आंदोलनकारी समूह के कुछ व्यक्ति सरकार को जो है जो काम करती है उसमें बाधा पहुंचाते हैं, उसके लिए हड़तालों का क्या लिया जाता है, सहारा। इसके अलावा तीसरा क्या होता है, इन जो आंदोलनकारी और दबाव समूह होते हैं इनके कुछ व्यक्ति क्या होते हैं, सरकार में भी क्या हो जाते हैं, सलाह देने वाली समितियों में, सलाह समितियों में शामिल होना। ये लोग क्या करेंगे, सलाह समितियों में क्या हो जाते हैं, शामिल हो जाते हैं और जो समितियों की जो आधिकारिक निकायों की जो बैठक होती है उसमें भाग लेते हैं। और इसके अलावा जो है कुछ ऐसे भी मामले होते हैं, उन मामलों के अंदर दबाव समूह जो है वो राजनीतिक दलों द्वारा ही बनाए जाते हैं और उनका नेतृत्व भी राजनीतिक दल के नेता ही करते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट हमारे पास था दबाव समूह और राजनीतिक दलों के आपसी संबंधों का स्वरूप कैसा है। तो अगर हम दबाव समूह और आंदोलन की दलीय राजनीति के अंदर जो है हमें पहले ही पता था कि ये सीधा हिस्सा नहीं लेते। जो दबाव समूह होते हैं वो क्या नहीं लेते हैं, सीधा हिस्सा नहीं लेते हैं। किसमें, राजनीति में।
राजनीति में सीधा हिस्सा क्या नहीं करते हैं, नहीं लेते हैं। वे राजनीतिक दलों पर क्या करते हैं, दबाव डालते हैं। और अधिकतर आंदोलन क्या है, किसी राजनीतिक दल से जुड़े हुए नहीं होते, लेकिन उनका एक राजनीतिक पक्ष होता है। आंदोलन की एक राजनीतिक विचारधारा होती है और बड़े मुद्दों पर उनका राजनीतिक पक्ष होता है। तो पहला पक्ष अगर हम उठाएँगे तो पहला होता है कि कुछ मामलों के अंदर क्या होता है, जो दबाव समूह होते हैं वो राजनीतिक दलों द्वारा बनाए जाते हैं और उनका नेतृत्व भी राजनीतिक दलों के नेता ही करते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया था एसपीए, एसपीए जो नेपाल के अंदर जो आंदोलन खड़ा हुआ था, जो दल बनाया गया था, वो सात पार्टियों ने मिलकर के बनाया था। उसके अंदर फिर आठवीं पार्टी कौन सी हो गई थी, माओवादी शामिल हो गई थी। कई बार क्या होता है, ये जो संगठन होते हैं भारत के अंदर, मजदूरों के संगठन या छात्रों के संगठन भी होते हैं, और कभी-कभी क्या होता है राजनीतिक दल का रूप भी धारण कर लेते हैं। जैसे कि मैंने एग्जाम्पल बताया था असम गण परिषद का। असम गण परिषद असम के अंदर बनी तो किसके लिए थी, जो विदेशी जो विद्यार्थी वहां पर आते थे उनके रोक टोक के लिए बनी थी। लेकिन बाद में जो है असम गण परिषद जो है किसका रूप ले गई थी, एक राजनीतिक दल का रूप ले गई थी। तीसरी बात हम करते हैं, जो दबाव समूह और जो आंदोलन होते हैं उनका जो है राजनीतिक दलों से सीधा संबंध नहीं होता है। दोनों ही परस्पर एक दूसरे के साथ क्या होते हैं, विरोधी होते हैं और संवाद को क्या करते हैं, कायम करते हैं, और दोनों बातचीत के जरिए किसी भी समस्या का क्या करते हैं, समाधान ढूंढते हैं। उसके बाद नेक्स्ट हमारा जो पाठ आता है वो प्रश्न आता है, सॉरी, वो आता है हमारे पास दबाव समूह की गतिविधियां लोकतांत्रिक सरकार के कामकाज में कैसे उपयोगी है। अब आपने देखा होगा जो दबाव समूह होता है उसका एक उद्देश्य होता है और वो अपने उद्देश्य की पूर्ति के लिए सरकार पर क्या करते हैं, दबाव डालते हैं। और किसी एक ही समुदाय के हितों का प्रतिनिधित्व करने वाले दबाव समूह लोकतंत्र के लिए हितकर नहीं है, क्योंकि लोकतंत्र में किसी एक समुदाय के हितों की नहीं बल्कि सभी के हितों की क्या होनी चाहिए, रक्षा होनी चाहिए। लेकिन जो दबाव समूह है उसके बारे में संतुलित रवैया अपनाने से पता चलता है कि दबाव समूह की के कारण जो लोकतंत्र की जड़ें मजबूत होती है वो क्यों होती है कि शासकों के ऊपर दबाव डालना लोकतंत्र की कोई गलत गतिविधि नहीं है। दबाव समूह जो है वो क्या करते हैं, जनसाधारण के हितों के लिए सरकार पर दबाव डालते हैं और आम आदमी की जरूरत से क्या करवाते हैं, अवगत करवाते हैं। दूसरा क्या होता है हमारे पास, विशेष वर्ग हितैषी समूह। विशेष वर्ग के क्या होते हैं, समूह बने हुए होते हैं, जैसे किसानों के हो गए, डॉक्टरों के हैं, शिक्षकों के हैं, किसान वकीलों के हैं। तो ये क्या करते हैं, विभिन्न जो समूह होते हैं ये क्रियाशील होते हैं और कोई एक समूह समाज के ऊपर प्रभुत्व कायम नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि यदि एक समूह सरकार के ऊपर अपने हित और अपनी नीति बनाने के लिए दबाव अगर डालेगा तो दूसरा उसका क्या करेगा, विरोध करेगा। तो सरकार को ऐसे में पता चल जाता है कि समाज के अंदर विभिन्न समुदाय क्या चाहते हैं। इससे क्या होगा, तालमेल बैठाना और क्या होगा, शक्ति संतुलन बनाना क्या हो जाएगा, आसान। उससे अगला था दबाव समूह क्या है, तो मैंने आपको बताया था जब एक समान उद्देश्यों की पूर्ति के लिए संगठित या असंगठित लोगों का एक समूह होता है जो सरकार की नीतियों को क्या करता है, प्रभावित करता है, उसको हम क्या कहते हैं, दबाव समूह कहते हैं। उसके बाद नेक्स्ट हमारा आया था दबाव समूह और राजनीतिक दल के अंदर क्या अंतर, बड़ा आसान सा अंतर है। सबसे पहला तो है चुनावी अंतर। हम यहाँ बता देंगे कि राजनीतिक दल तो क्या करते हैं, चुनाव लड़ते हैं, जबकि जो दबाव समूह के जो लोग होते हैं वो सीधा चुनाव नहीं लड़ते हैं। दूसरा आ जाएगा प्रत्यक्ष सत्ता। जो राजनीतिक दल होते हैं वो तो चुनाव लड़के प्रत्यक्ष सत्ता को हासिल करते हैं, जबकि दबाव समूह जो होते हैं वो सत्ता के ऊपर दबाव बनाते हैं, प्रत्यक्ष सत्ता को वो लोग हासिल नहीं करते हैं। तीसरा क्या होगा, एक विचारधारा। जो राजनीतिक जो दल बनता है उसके अंदर एक ही विचारधारा के लोग होते हैं। राजनीतिक दल के अंदर क्या होगा, एक ही जैसी विचारधारा रखने वाले लोग होंगे, जबकि दबाव समूह के अंदर एक पेशे हित और आकांक्षा रखने वाले लोगों का क्या होता है, वो समूह होता है। उसके अलावा नंबर चार क्या होगा, राजनीतिक जो उत्तरदायित्व। उत्तरदायित्व की अगर हम बात करें तो राजनीतिक जो दल होते हैं वो जनता के प्रति उत्तरदायी होते हैं, जबकि दबाव समूह होते हैं वो आम जनता के प्रति उत्तरदायी नहीं होकर केवल किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं, अपने समूह के प्रति उत्तरदायी होते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट हमारा जो प्रश्न आता है वो आता है जो संगठन, बिल्कुल आसान सा प्रश्न है बेटा, जो संगठन विशिष्ट सामाजिक वर्ग जैसे मजदूर, कर्मचारी, शिक्षक और वकील के हितों को बढ़ावा देने के लिए गतिविधि चलाते हैं तो उसको क्या बोला जाता है, मैंने आपको बताया था। स्पेशल किसी हित के लिए है तो क्या कहलाएगा, हित समूह कहलाएगा, और समाज के लिए है तो क्या कहलाएगा, सामाजिक जन समूह कहलाएगा। उसके बाद प्रश्न नंबर हम सात पे आते हैं। निम्नलिखित में से किस कथन से स्पष्ट होता है कि दबाव समूह और राजनीतिक दल के अंदर अंतर होता है? तो कौन सा होता है, जो दबाव समूह होता है वो सत्ता में नहीं आना चाहता, यही हमने पढ़ा था, और राजनीतिक दल क्या करना चाहेगा, सत्ता हासिल करना चाहेगा। उसके बाद में नेक्स्ट हमारे पास जो आता है वो प्रश्न आता है हमारे पास नंबर आठ। नंबर आठ प्रश्न के अंदर सूची बनाई गई है और इन सूचियों को संगठन और संघर्ष है उससे मिलान करना है। जैसे कि पहला है, किसी विशेष तबके या समूह के हितों को बढ़ावा देने वाला जो संगठन है वो क्या कहलाएगा, शाबाश बताइएगा आप मुझे, बहुत आसान सा प्रश्न है ये। किसी विशेष तबके या समूह के हितों को अगर हम बढ़ावा दे रहे हैं तो क्या कहलाएगा हमारे लिए, या कोई विकल्प दिया गया है इसमें, तो वो क्या होता है, विशेष हित समूह होता है। क्या होता है वो, विशेष हित समूह। जन सामान्य के हितों को बढ़ावा देने वाला क्या होता है, वो होता है आंदोलन। इसके अलावा ऐसा संगठन जो राजनीतिक सत्ता पाने की गरज से लामबंद होता है तो क्या कहलाएगा, वो राजनीतिक दल कहलाएगा। किसी सामाजिक समस्या के समाधान के लिए चलाया गया एक ऐसा संगठन जिसमें सांगठनिक संरचना भी है, हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है, तो वो क्या कहलाएगा, हमारा आंदोलन कहलाएगा। और जन सामान्य के हितों को बढ़ावा देने वाला हमारा क्या हो जाएगा, लोक कल्याणकारी हित समूह हो जाएगा। तो ये हमारे प्रश्न है। तो इसके अंदर जो अगर हम विकल्प अगर देखेंगे तो क और ख हमारे पास क्या हो जाते हैं, अवेलेबल हो जाते हैं। यहाँ दिए भी गए हैं, ये देखिएगा आप, नीचे दिए गए हैं। इसमें से हमें इनको क्या करना था, ढूंढना था। तो इसके अंदर हमारे लिए क और ख विकल्प क्या हो जाएंगे, सही हो जाएंगे, क्योंकि ये मैंने अभी आपको बता दिए थे। ये देखिए हम इससे मिलाएंगे, ग हो गया है। उसके बाद में दूसरा हमारा क्या आ जाएगा, ये जो संगठन हो गए सामान्य हितों को तो लोक हित कल्याणकारी है, और चार वाला हमारा राजनीतिक दल आ जाएगा, और ये हमारा क्या आ जाएगा, आंदोलन आ जाएगा।
तो ये बहुत अच्छा जो है हमारे पास था। इसी के साथ हमारे इस पाठ का समापन होता है। इस पाठ में आए हुए सभी अभ्यास के प्रश्नों को आप अपनी कॉपी में लिखेंगे और याद करेंगे। Thank you.